तो welcome back दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग आखिरी 45 दिनों दिनों में Railway की तैयारी कैसे करें पांच टिप के साथ। अगर जो भी मेरे दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो नीचे दिए गए रेड कलर के बटन क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बगल में ही आपके बेल आइकन होगा, उसको भी दबा लें। इससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, क्योंकि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही राहतफुल और बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है, क्योंकि Railway के एग्ज़ाम के 45 दिन ही बचे हैं। इन 45 दिनों में आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, सारी बातें इसमें हम लोग देखेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर भी करें और एक इस वीडियो को लाइक भी कर दें। Railway निकाली नब्बे हज़ार वैकेंसी के लिए जल्द ही एग्ज़ाम होने वाली है। ये Railway exam दो वर्गों यानी ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए अलग अलग होंगे। एग्ज़ाम की फाइनल तारीखों को अनाउंसमेंट होना बाकी है, लेकिन संभावना यह है कि पंद्रह जून के आसपास हो सकती है। यानी अब कैंडिडेट्स के लिए केवल पैंतालीस दिन ही बाकी है। पैंतालीस दिन बहुत नहीं तो कम भी नहीं है। अगर आपने अभी भी तैयारी शुरू की नहीं की तो बचे हुए दिनों में भी ब्लाइंड तरीके से तैयारी करके एग्ज़ाम क्रैक करने में कोशिश कर सकते हैं। यहाँ हम आपको बता रहे हैं कि पांच Tips वो कौन कौन से हैं। इस वीडियो में पांच Tips मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। पहला Tips ये है कि पिछले सालों के पेपर सॉल्व करें, यानी कि पहले पेपर के जो पिछले प्रीवियस ईयर के जो भी पेपर हैं उन प्रीवियस ईयर पेपर को आप लोग तीन से चार घंटे दें पेपर को सॉल्व करने में। अगर तीन से चार घंटे नहीं दे सकते तो कम से कम दो से एक से दो घंटे आप लोग दीजिए जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर हैं। और आपके पास बुक है, अगर बुक नहीं है तो नेट पर सर्च कीजिए, तो प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व कीजिए। ठीक है, सबसे पहला काम तो आप ये कीजिए कि पिछले साल के जो भी पेपर्स हैं आपके पास अवेलेबल हैं वे जुटा जुटाकर उन्हें सॉल्व करें, यानी उन्हें सॉल्व करें। इससे आपको एग्ज़ाम के पैटर्न का पता चलेगा। पैटर्न को समझने के बाद एग्ज़ाम में बैठने का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। दूसरा फैक्ट इसमें यह है, टॉपिक दूसरा यह है कि पिछले सालों के पेपर सॉल्व करने के साथ साथ अधिक से अधिक मॉक टेस्ट में भी भाग लेने की कोशिश कीजिए। कई चैनल्स वगैरह और मेरा, मेरा भी हर रात में सात बजे करीब मैं आप लोगों का ऑनलाइन टेस्ट लेता हूं, उसमें भी आप लोग भाग ले सकते हैं। और अदरवाइज़ और भी चैनल है वो भी टेस्ट लेते हैं, उन चैनलों के टेस्ट टेस्ट भी देखिए और दीजिए। इससे आपकी स्पीड बढ़ेगी और आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि आपके जित कितने क्वेश्चन गलत हैं, कितने क्वेश्चन सही हैं। मॉक टेस्ट विषयों के एक्सपर्ट द्वारा इस तरह से तैयार किए जाते हैं कि उन्हें अटैम्प्ट करते समय आपको ऐसा फील होगा मानो आप असली एग्ज़ाम दे रहे हैं। इससे भी आपको पैटर्न का पता चलेगा और साथ ही आपकी स्पीड का भी टेस्ट हो जाएगा।
तो दोस्तों इसमें तीसरी Tips ये आ जाती है, जबकि Railway के एग्ज़ाम में करीब 45 दिन बचे हैं तो इनका भरपूर यूज़ कीजिए, दिन प्रतिदिन प्रैक्टिस कीजिए। यानी कि आप लोगों के पास जो भी पुरानी बुक्स हों, अगर बुक्स नहीं है तो नेट पे आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर देखिए और उन उन पर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस कीजिए, उन्हें हल कीजिए, उन्हें सॉल्व को कीजिए। इससे आपकी स्टडी बढ़ेगी और आपको आत्मविश्वास आपको बढ़ेगा। आपको जब आप एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे, आप कंप्यूटर के सामने बैठे, क्योंकि इस बार ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा तो कंप्यूटर के सामने आप बैठेंगे, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और कॉन्फिडेंस भी आपका बढ़ेगा। Railway की इस एग्ज़ाम में मैथ्स और रीजनिंग के करीब पचास फीसदी सवाल आएंगे, भले ही आप कितने भी इंटेलिजेंस क्यों ना हो, इन सवालों के प्रैक्टिस किए बगैर एग्ज़ाम क्रैक करना संभव नहीं है। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा मैथ्स और रीजनिंग पर ज़्यादा ध्यान दीजिए आप लोग, क्योंकि इसमें मैथ और रीजनिंग एक ऐसा टॉपिक होता है, अगर जब, जब तक आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप हल नहीं कर पाएंगे। तो मैथ्स और रीजनिंग की ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करें, तभी आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। दोस्तों चौथा टॉपिक इसमें ये आ जाता है, कम से कम दो अखबार पढ़ें। Railway के इस एग्ज़ाम में जनरल नॉलेज, करंट अफेयर से संबंधित भी काफ़ी सवाल होंगे। दोस्तों देखिए, करंट अफेयर से संबंधित मैं हर महीने, हर साप्ताहिक और चाहे एक दिन का हो या मतलब चार चौदह से पंद्रह दिन का हो, मैं करंट अफेयर्स अपडेट हर महीने का अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप लोग चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर मेरे उन करंट अफेयर्स की वीडियो को देख सकते हैं और आप तैयारी कर सकते हैं। आप, आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। मैंने एक महीने का भी डाला है करंट अफेयर्स, साप्ताहिक का भी मैं डालता हूँ और पर डे मैं करंट अफेयर्स के वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, 2017 का करंट अफेयर्स भी मैंने अपलोड कर दिया है, तो 2017 का भी आपको करंट अफेयर्स मेरे प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। जब मेरे, मेरे चैनल, चैनल को खोलते हैं उसमें प्ले लिस्ट का ऊपर ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जब उसे खोलेंगे आप मेरे वीडियो आपको सारे मिल जाएंगे, तो आप तैयारी आसानी से कर सकते हैं। और भी आप क्या कर सकते हैं कि रोज़ाना अखबार पढ़ने भी हो सकती है आप, यानी कि रोज़ाना आप अखबार भी पढ़िए, इससे भी आपकी तैयारी अच्छी होगी। कम से कम दो अखबार ज़रूर पढ़ने चाहिए ताकि देश दुनिया से घटित क्या घटित हो रहे हैं उनसे कुछ भी आपकी नज़रों से छूटे नहीं। अगर आप टेक्नोलॉजी फ्रेंडली हैं तो मोबाइल पर यूज़ करके न्यूज़ से भी कनेक्ट रह सकते हैं। चौथी Tips आ जाती है आप लोगों की, तनाव मुक्त रहिए, यानी कि अपने माइंड में कोई भी टेंशन ना रखिए, कोई टेंशन पालिए नहीं आप लोग। जब आप टेंशन पालेंगे तो आप स्टडी पर फोकस नहीं कर पाएंगे और ध्यान भी नहीं दे पाएंगे, तो तनावपूर्ण बिल्कुल रहिए, तभी आप तैयारी कर पाएंगे। किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सफलता के लिए एक ही बहुत बड़ी ज़रूरी Tips है, इस तरह से एग्जाम में पूरा खेल ही इस बात पर डिपेंड करता है, यानी कि पूरे एग्जाम में इस खेल पर डिपेंड करता है कि आप एग्जाम देते समय आपको मेंटल बैलेंस कैसा रहता है।
आप अपने दिमाग को तब बैलेंस कर पाएंगे जब तनाव को हावी नहीं होते, यानी कि आप टेंशन बिल्कुल भी नहीं लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई पर फोकस करें। हो सके तो बाहर निकल जा जाइए शांति व्यवस्था में, या तो कोई फील्ड में या कोई खेत वगैरह में पेड़ के नीचे बैठ जाइए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी आप फोकस पर करिए, क्योंकि 45 दिन बचे हैं तैयारी करने में। सुना जा रहा है कि इसका एग्ज़ाम जून में हो सकता है, कोई क्लियर नहीं है कि जून में ही होगा। तो दोस्तों मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ में है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर भी करें। और जो मेरे नए दोस्त हैं जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, दिए गए नीचे रेड कलर के बटन पर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बगल में ही आपके बेल आइकन होगा, उसको भी दबा लें, इससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।